Capital smart city के वो मेम्बरान जिन्होंने capital smart city में तब इंटरेस्ट लिया, तब ट्रस्ट किया जब capital smart city को कोई जानता नहीं था और capital smart city कोई ब्रांड वैल्यू नहीं थी। मैं बात कर रहा हूँ जनरल ब्लॉक के मेम्बरान और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मेम्बरान। जनरल ब्लॉक ट्वेंटी सेवनटीन में लॉन्च किया गया था और ट्वेंटी नाइनटीन में इस ब्लॉक को एग्जीक्यूटिव ब्लॉक का नाम दे दिया गया था, लेकिन आज की डेट ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में भी एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में डेवलपमेंट नहीं हो सकी। उन मेम्बरान को क्या बेनिफिट पास हुआ? अगर तब के एक्सचेंज रेट देखें ट्वेंटी सेवनटीन के और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के एक्सचेंज रेट देखें, उन्हें अप्रॉक्सीमेट फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट का लॉस हुआ है, उन्हें अब तक को बेनिफिट पास नहीं हुआ। इस वीडियो में डिटेल से ये वाला टॉपिक डिस्कस करेंगे। कैपिटल स्मार्ट ने ट्वेंटी सेवनटीन में जब इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया था, उस वक्त प्री लॉन्च किया था, उस वक्त capital smart city की तरफ से जो सबसे पहला ब्लॉक था उसका नाम था जनरल ब्लॉक, जहां पे कनाल का प्लॉट छियालीस लाख रुपीस का सेल किया गया था और इस कनाल के प्लॉट में डेवलपमेंट चार्जेस शामिल नहीं थे। बाद में capital smart city ने कंसेक्टिवली डिफरेंट ब्लॉक्स लॉन्च किए, जिसमें ओवरसीज ईस्ट है, ओवरसीज सेंट्रल है, इसके अलावा आपका ओवरसीज प्राइम वन है, हार्मनी पार्क ओवरसीज ईस्ट और हार्मनी पार्क ओवरसीज सेंट्रल के ब्लॉक्स शामिल हैं। लेकिन capital smart city के सिर्फ एक ब्लॉक को छोड़ के तमाम ब्लॉक्स में डेवलपमेंट हुई, पोजेशन ऑफर हुआ। कुछ ब्लॉक्स ऐसे हैं उन सेक्टर्स में भी जहां पे अब तक लिटिगेशन है, लेकिन अस्सी टू नब्बे परसेंट केसेस में प्लॉट्स डिलीवर हो चुके हैं। एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के केस में अस्सी परसेंट प्लॉट्स अभी तक डिलीवर नहीं हुए, सिर्फ बीस परसेंट प्लॉट डिलीवर हुए हैं जो कि सेक्टर बी और सेक्टर सी में लोकेटेड हैं। तो उन मेम्बरान का क्या ऐसा कसूर था, उन्होंने capital smart city इन्वेस्टमेंट की और अपनी इन्वेस्टमेंट को हाफ कर लिया। capital smart city ने अभी तक उन मेम्बरान को ऐसा कोई बेनिफिट पास नहीं किया। इस बात पे अगर देखा जाए तो मेम्बरान का एहतजाज बिल्कुल जायज़ है, लेकिन on the contrary side capital smart city ने जो ब्रांड के हवाले से कमिटमेंट की, सबसे बड़ी कमिटमेंट थी capital smart city का एम टू मोटरवे पे इंटरचेंज बनना, जो कि आज की डेट थर्टीएथ ऑफ मई में आज वो ऑपरेशनल है और वहाँ से कोई भी इंडिविजुअल जो capital smart city से एक्सेस लेके जाना चाहे इंटरचेंज से, वो जा सकते हैं। और अगले पंद्रह दिन के अंदर अंदर मोटरवे पे प्रॉपर एम टैग के बूथ लग जाएंगे, जिसके पास कोई भी इंडिविजुअल जो capital smart city में पासेज रखते हैं या नहीं रखते वो भी साइट पर एंट्री ले सकते हैं, जो कि बहुत बड़ा बेनिफिट होगा। लेकिन इस एंट्री और एग्जिट का जो बेनिफिट है वो एग्जीक्यूटिव मेम्बरान को क्या मिला है? एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मेम्बरान को इसका कोई बेनिफिट नहीं पास हुआ, क्योंकि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की अस्सी परसेंट लैंड अभी तक स्टिल लिटिगेशन के अंदर है और जब तक वो लिटिगेशन क्लियर नहीं होती तो जाहिर सी बात है एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मेम्बरान को पोजेशन नहीं मिल सकता और जो प्लॉट्स पोजेशनेबल नहीं है उनको रीसेल में कैश पर खरीदना कोई प्रेफर करता भी नहीं है। तो capital smart city की इंतजामिया ने लास्ट मीटिंग में जब हमारी मैनेजमेंट के साथ हुई थी ये पॉइंट रेज किया गया था, तो मैनेजमेंट ने ये इस बात का इंदिया दिया था कि आने वाले दिनों में मोटरवे के ऑपोजिट साइड पे overseas west, overseas prime two और इसके साथ साथ वहाँ पे एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के जो मेम्बरान जिनको यहाँ पे प्लॉट्स शुरू में सेल किए गए थे उनको भी वहाँ पे प्लॉट्स की शिफ्टिंग कर दी जाएगी और वो डेवलप करने के बाद शिफ्ट किया जाएगा। यानी कि उस ब्लॉक को लॉन्च तब किया जाएगा जिस तरह वहाँ पे मुकम्मल डेवलपमेंट हो जाएगी। स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान, अभी वहाँ पे कटिंग और फिलिंग वाला काम जारी है, लेकिन आने वाले दिनों में जब वहाँ प्रॉपर स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान बन जाएगा, अंडरग्राउंड सीवरेज, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी और बाकी तमाम लवाजमात जो डेवलपमेंट के लिए नेसेसिटी होती हैं उनको मुकम्मल कर लिया जाएगा। उसके बाद वहाँ पर मेम्बरान को शिफ्ट कर दिया जाएगा। अब उस तरफ शिफ्ट करने का मेम्बरान को क्या बेनिफिट होगा?
उसका बेनिफिट सिर्फ एक बेनिफिट होगा कि एक तो वो डी एच ए नाइन के साथ या डी एच ए गंधारा सिटी के साथ होंगे। अब यहाँ पे ये जो पॉइंट है मद्देनजर रखने वाला, वो ये सबसे पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि डी एच ए गंधारा सिटी के साथ होंगे। याद रहे कि डी एच ए पाकिस्तान में जो भी प्रोजेक्ट लॉन्च करता है, डी एच ए हमेशा उसकी प्राइस ब्रैकेट जो है वो ढाई करोड़, तीन करोड़ या इससे ज़्यादा की प्राइस ब्रैकेट पर लॉन्च करता है और डी एच ए उस प्राइस ब्रैकेट को होल्ड भी करता है। यानी कि डी एच ए हमेशा उस प्राइस ब्रैकेट से हमेशा आप देखेंगे ऊपर की तरफ जाता है, नीचे की तरफ नहीं आता, क्योंकि डी एच ए पाकिस्तान में सबसे बड़ा ब्रांड है in terms of housing society. Army welfare trust या आर्मी स्टैब्लिशमेंट का डायरेक्टली एक बहुत बड़ा ये प्रोजेक्ट है जिसको डी एच ए के तौर पे डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी के नाम पे जाना जाता है। अब capital smart city की इंतजामिया ने अराउंड थर्टी थाउजेंड कनाल की लैंड डी एच ए को ट्रांसफर की थी। अब डी एच ए को जो लैंड ट्रांसफर हुई है, डी एच ए अप्रोक्सीमेट ईद के बाद उसमें दोबारा से मैं उम्मीद करते हैं कि गंधारा सिटी के नाम से एक प्रोडक्ट लॉन्च कर देगा और उस प्रोडक्ट के लॉन्च के बाद जब इस साइड के मेम्बरान को सिर्फ शिफ्ट किया जाएगा, अब जो छियालीस लाख के कनाल का प्लॉट जिस मेंबर ने खरीदा होगा, डेफिनेटली जब अपोजिट साइड पर शिफ्ट होगा, प्लॉट डेवलप होगा, पोजेशनेबल होगा, तो जाहिर सी बात है कि डी एच ए के कंपैरिजन में उसकी प्राइसेस फिर भी बहुत ज़्यादा जस्टिफाइड होंगी और जस्टिफाइड होने के साथ साथ वो एरिया पोजेशनेबल भी होगा। इंटरचेंज चूंकि ऑपरेशनल हो चुका है, इंटरचेंज के एंट्री और एग्जिट पॉइंट आज की डेट में मुकम्मल ऑपरेशनल है, तो आप वहाँ से एंट्री एग्जिट का मसला बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। दूसरी बात कि जब वहाँ पे शिफ्ट किया जाएगा, D H A for example plot launch करता है तीन करोड़ का, तो कौन सा इंडिविजुअल ऐसा होगा जो डी एच ए का तीन करोड़ का प्लॉट प्रेफर करेगा और डी एच ए के तीन करोड़ के प्लॉट से बिल्कुल एडजेसेंट दो करोड़ कैश का प्लॉट है उसको लेना प्रेफर नहीं करेगा। मेरा ख्याल है ऐसा कोई इंडिविजुअल नहीं होगा या ऐसा कोई होशमंद इंसान नहीं होगा कि जो इस इन्वेस्टमेंट को प्रेफर करे कि डी एच ए के तीन करोड़ की प्रोडक्ट पर जाए और capital smart city के दो करोड़ के प्रोडक्ट को ठुकरा दे। अब इस बात पे हम दोबारा कंपैरिजन में आते हैं। फॉर इंस्टेंस कि वहाँ पे कैश की प्रॉपर्टी दो करोड़ की होती है या डेढ़ करोड़ की होती है, जो भी नंबर आप काउंट कर लें, क्योंकि डी एच ए की लॉन्चिंग रेट पर डिपेंड करता है capital smart city executive block का वहाँ पे क्या रेट होगा या ओवरसीज वेस्ट में, ओवरसीज प्राइम में क्या रेट्स होंगे। अगर डी एच ए वहाँ पे तीन करोड़ की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लॉन्च करता है तो यहाँ दो करोड़ के रेट होना मोस्टली बात है कि बहुत ज़्यादा ईजिली है कि वहाँ पे दो करोड़ का रीसेल का रेट जाएगा। अब जिन मेंबर्स ने जाहिर सी बात है पहले इन्वेस्टमेंट कर रखी है, उनको अपने इन्वेस्टमेंट में प्रिंसिपली फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट का लॉस हुआ है ड्यू टू मनी एक्सचेंज या एक्सचेंज रेट की वजह से। अगर ओवरसीज़ पाकिस्तानी है तब उन्होंने इन्वेस्टमेंट की, तब तो पाउंड का रेट था एक सौ पचास रुपये, डॉलर का रेट था एक सौ बीस रुपये, आज डॉलर का रेट है दो सौ अठहत्तर रुपये और पाउंड का रेट है तीन सौ इक्यावन रुपये। तो जाहिर सी बात है उनकी इन्वेस्टमेंट में बहुत बड़ा फॉल आया था, तो वो फॉल इस तरह से रिकवर होगा, जो फिफ्टी परसेंट का एक्सचेंज रेट का फॉल है वो ऑटोमेटिकली इन्वेस्टमेंट जब डबल होगी तो ऑटोमेटिकली वो फॉल जो है वो कवर हो जाएगा। तो ये उम्मीद की जा सकती है कि ईद के बाद जब D H A Gandhara city launch होगा तो capital smart city का overseas west prime two and executive block के मेंबरान को भी इसी तरह बेनिफिट पास होगा। तो मेरा ख्याल है कि capital smart city के मैनेजमेंट को इस बात पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए कि सबसे पहले मेंबरान को वहाँ शिफ्ट करें, उन्हें किसी पोजेशनेबल एरिया में कन्वर्ट करें। Even though recently possessionable plot की inventory overseas east, overseas central, prime one में दी गई थी, जो कि पाँच मरले का प्लॉट चालीस लाख रुपए का था, सात मरले का प्लॉट साढ़े चौवन लाख रुपए का था, दस मरले का प्लॉट पचहत्तर लाख रुपए का था इंक्लूडिंग डेवलपमेंट चार्जेस, और इसके अलावा कनाल का प्लॉट जो है वो आपका एक करोड़ चौंतीस लाख रुपए का था। इन्हें यहाँ भी शिफ्ट किया जा सकता था, बट मैनेजमेंट ने उसको शिफ्ट नहीं किया। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में जब एग्जीक्यूटिव टू ब्लॉक या एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मेंबरान को वहाँ शिफ्ट किया जाएगा तो उनकी इन्वेस्टमेंट पे अच्छा खा अच्छा खासा खातिर ख्वाह इजाफा होगा, ये उम्मीद की जा सकती है। तो ये ओवरऑल अपडेट थी उन मेम्बरान के लिए जिनकी इन्वेस्टमेंट एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के अंदर है, लेकिन अब अब तक उनको अपनी इन्वेस्टमेंट पे कोई खातिर ख्वाह इजाफा देखने में नहीं नजर आया, बल्कि खातिर ख्वाह नुकसान देखने में नजर आया, जिसकी एग्जाम्पल आपकी सबसे बड़ी एक्सचेंज रेट की पॉलिसी है। तो viewers, this was it from today। उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में capital smart city की पॉलिसी जल्द अज जल्द एग्जीक्यूटिव मेम्बरान को पास की जाए और उनको अपने प्लॉट्स पे अच्छे से अच्छा मुनाफा और अच्छे से अच्छा उनको पोजीशन मिले ताकि वो अपना घर बना सकें। तो Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।